सब्तमभाव हमारे marriage को दर्शाथ है यानि हमारी partnerships को जब केतू सब्तमभाव में आते हैं तो कहीं न कहीं आप अपने partners ये प्रतिये को दासीन behavior रखते हैं यानि आप detached feel करते हैं अपने रिष्टों में हमें ये भूलना नहीं कि केतु जहां भी बैटे हैं वहां पे हमारे को मुक्षक दे रहे हैं यानि हमें उस भाव के प्रती जो भी मुँ है जो भी अटैच्मेंट है उससे अलग करते हैं एक higher purpose के लिए क्योंकि देखिए केतु एक अध्यात्मिक ग्रह माने गए हैं बहुत तिक नहीं तो यदि समझ लीजिए किसी की शादी हुई और उनके बीच में चीज़ें इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं चल रही हैं और उनके सबतंभाव में केतु है तो के तु आपको उस रिष्टे से detachment की feeling देता है dissatisfaction की feeling दे सकता है यानि आपको शादी शुदा जिन्दगी में होते भी ऐसा feel हो सकता है कि ये किस तरह की life है इसलिए फिर आप जब आपको proper जो भी आप expect कर रहे थे शादी में वो जब नहीं मिलता तो फिर आप अपने जीवन का purpose खोचने के लिए अपने आपको explore करते है तो इसलिए अगर positive feeling में देखा जाए तो ये आपको higher purpose के लिए तयार करती है ये basement मगर yes in relationships, in business partnerships के तु यहाँ पर आके आपको detachment या dissatisfaction ज़रूर provide करता है इस house से related significations में तो यहाँ पर भी आपको balanced approach रखनी है आपको बहुत ज़ादा अपने marriage को ठीक करने की या चलाने की आपको उसके पीछे obsessive नहीं होना है यानि जो है उसको accept करना है और ईश्वर के भरों से छोड़ना है उसे तो 7th house का केतु का placement कोई बहुत positive नहीं माना जा सकता लेकिन जब केतु 8th house में होते हैं तो 8th house एक बहुत ही secretive house है आकस्मिक घटनाओं का भाव है मृत्यों का भाव भी कह जाता है हमारे in-laws का है हमारे partners के संपत्ती का है तो जब इस भाव में केतु आते हैं तो कहीं ना कहीं आपके life partner की finances में कमी करते हैं यानि आपके अपने जो in-laws हैं उनके साथ भी कही न कहीं आपको dissatisfaction का relationship देते हैं यानि आप जितने भी कोशिश करें या आपके in-laws कितनी कोशिश करें फिर भी कहीं न कहीं आपको अपने रिष्टों में कमी का ऐसास होता है आप dissatisfied रहते हैं अपने in-laws के पक्ष से और आपको एक detachment सी feel होती है आप जितना भी कोशिश करते हैं still आपको अंदर से सुकून नहीं मिलता उस भाव की कारगतों में कही ना कही ancestral properties में भी कुछ ना कुछ issues create हो सकते हैं और आकस्मिक घटनाएं भी ऐसे लोगों के जीवन में हो सकती हैं अचानक से चोट लग जाना अचानक से सर्जरी का हो जाना सेहत में अचानक से कुछ घराबी आ जाना और क्योंकि के तु सिक्रेटिफ हैं इसलिए अगेन आपको second opinion जरूर रेना चाहिए यदि आपको कोई physical issue आ रहा है तो बाकी occult subjects के लिए research activities के लिए अध्यात्म के लिए तंत्र की जानकारी के लिए ऐसी activities के लिए engineering के लिए केतु का अच्टम में बैठना कोई इतना बुरा नहीं माना जाता बलकि उनके बारे में आपको अर्डी internal जानकारी होती ही है इसलिए आपको जैसा कि पहले भी हमने इतनी बाद discuss किया कि केतु जहां मैठे है वहाँ पर आपको obsessive नहीं होना है उस चीज़को आपने ईश्वर के भरों से छोड़ना है इसलिए 8th house के placement केतु की इतनी बुरी नहीं मानी जा सकती खासवर पर उन लोगों के लिए जो लोग अध्यात्म से जुड़े है जो लोग research activities से जुड़े है, engineering से जुड़े है, analytics से जुड़े है manufacturing से जुड़े है, उनके लिए इतना बुरा नहीं कहा जा सकता तो अब हम बात करते हैं केतु की placement 9th house में, देखें 9th house हमारा higher knowledge का house है higher studies, हमारे spiritual जो viewpoints है, हमारे guru, हमारे पिता यहाँ पर जब केतु आते हैं तो कहीं ना कहीं पिता से दूरी हो सकती है, चाहिए physical हो, चाहिए emotional हो आप बहुत ही जादा spiritual nature के हो सकते हैं, बलकि हो सकता है कि बहुत सी spiritual modalities आपको औरड़ी मालूम है क्योंकि आपने अपने पूर्वी जन्मों में उस चीज़ को औरड़ी experience किया है, इसलिए आप बहुत जादा expert है उन चीज़ों में तो इसलिए कहीं न कहीं आपको एक detachment का भाव फील होता है, आपको लगता है कि मुझे यह सा मालूम है तो मैं क्यूं इनकी पीछे बहुत सादा भागूं इसलिए केतु का यहां पर बैठना आपको बहुत एक अंदर से धर्मिक व्यक्तित्व का बना सकता है आपकी सोच बहुत ही अध्यात्मिक हो सकती है लेकिन पिता से कहीं न कहीं आपके मन मुटाव रह सकते हैं या वो आपको समझ ना सके या कहीं न कहीं मतलब आपके बीच में मिसंडरस्टैंडिंग्स हो तो इसलिए इस भाव के ये पीछे आपको अपसेसिब नहीं होना है तो इसलिए यदि आपके कहीं न कहीं मन मुटाव है अपने फादर से या कहीं मिसंडरस्टैंडिंग है तो वहाँ पे आपको जुकना है एक और पॉइंट आपको केतु के लिए समझना है कि जहां भी केतु बैटे हैं वहाँ पे आप जुकिए वहाँ पर अपनी एगो को त्याग दीजिए उन रिष्टों के प्रती तो जैसे कि थर्ड हाउस में अगर आपके छोटे भाई बेनों से कुछ आपका मन मुटाव हुआ है तो अपनी एगो को भुला कर आप अपने रिष्टों को ठीक करने की कोशिश कीजिए यदि सेकिंड हाउस में है तो फैमिली से यदि आपकी नहीं बनती है स्टिल आपको अपनी एगो को त्याग कर उन रिष्टों को दुरुस्त करना है यदि नाइंथ हाउस में है पिता से नहीं बन रही अपने गुरुओं से आपकी मिसंडरस्टेंडिंग्स है तो भी आपको यहाँ पर जुकना है क्योंकि जुकने से कोई व्यक्ति छोटा नहीं हो जाता बलकि आप अपने ही रिष्टों को एक सेकिंड चांस देते हैं अगर दोनों ही एगो में आ जाएंगे या अगर दोनों ही गुस्से में आ जाएंगे तो फिर तो रिष्टा खतम ही हो जाता है ना इसलिए जहां पर भी गेतु है वो आपको ये शिक्षा दे रहे हैं कि आपको अपनी एगो को त्याग ना है तो जब गेतु दशमभाफ में आते हैं यानि आपके प्रोफेशन के हाउस में आते हैं तो यहां यही जैसे मैंने बताया कि ये व्यक्ति अपने प्रोफेशन में बहुत ही पारंगत होते हैं बहुत ही एक्सपर्ट होते हैं और कुछ समय बाद जाके इनको अपने काम से ही विरक्ती होने लगती है यानि नहीं लगता है मैं क्यों कर रहा हूं काम मुझे ये सा मैं अलड़ी कर चुका हूं और मैं बोर हो गया हूं मुझे कुछ नया करना है और इनको अपने घर में बहुत सुकून मिलता है और कई बार यदि अपने काम में बहुत जादा एक्सपेक्टेशन्स रखने लगते हैं वहां पर ही प्रॉब्लम आ जाती है क्योंकि अप्सेसिव नहीं होना है जहां पर केतु बैठे हैं आपको उस भाव को इश्वर के भरों से छोड़ना होता है इसलिए जिनके भी दशम भाव में केतु है वहां पर आपको disability level नहीं लाना है अपने काम के प्रति आपको एक satisfaction तो काई नकाइक प्रतिस्फधक्जन का भाव आपको अपने काम के प्रति आता है तो आपको ये दिमाग में रखना है कि जो भी मेरे लिए हो रहा है मेरे professional life में वो सब अच्छा है और इश्वर सब भला करेंगी और जो भी मुझे प्रमोशन मिलनी है या मुझे जो भी बढ़ोतरी मिलनी अपने कामकाज में वो स्वतही होगी यदि आप इस भाव के प्रति बहुत अप्सेसिफ हो जाए और यह बोलें कि मुझे कुछ गेंस नहीं हो रहे हैं वहाँ पर फल देने के लिए आपको उसके बारे में ज्यादा नहीं सोचना है कि सिमिलरली जिनके के तू 11 फॉस में बैठे हैं अब 11 फॉस के हमारे डिजार फॉल्फिल्मेंट का हमारे बड़े भाई बहनों का हमारा फ्रेंड सर्कल हमारी सोचल विसबिलिटी हमारी इ एक चीज को वो ड्राइ आउट कर देते हैं उसे आपको डिटाच करते हैं उस भाव से या नहीं हो सकते हैं आप अपने भाई भेनों से दूर रहें बड़े भाई भेनों से आप अपने फ्रेंड सर्कल से दूर रहें और कहीं न कहीं आपको उस भाव के प्रति अपनी आ सकती छोड़नी होगी अपना अप्सेशन छोड़ना होगा और उसे भगवान के भरो से चोड़ना होगा और पैसे के प्रति भी आपको अपना जो एल्टीट रखना है वो ऐसे ही रखना है कि जो भी आ रहा है I am happy with that आप आपको obsessive नहीं होना है even पैसे के प्रती अपनी earnings के प्रती यदि आप obsessive होते हैं और सिर्फ पैसे के बारे में सोचेंगे तो वह भाव आपको रिजल्ट नहीं देगा क्योंकि वहां के तू अलड़ी बैठे हैं तो आपको उस चीज को इश्वर के भरों से छोड़कर अपना क शुरू किया वहां पर इस भाव में कमी आपको नजर आएगी यानि आपके इच्छाओं की पूर्ती में लंबा समय लगेगा आपकी इंकम में प्रॉब्लम्स हो सकती हैं आपके बड़े भाई भेनों से आपके मन मुटाव हो सकते हैं आपके फ्रेंट सर्कल में आपको मान ना मिले ऐसा हो सकता है इसलिए आपको यह समझना है कि के तु अलड़ी वहां बैठे हैं इसलिए आपको उस भाव के प्रति अप्सेसिव नहीं होना है और उन रिष्टों के प्रति इगो को नहीं रखना है यानि यदि आपको पड़े भाई भेन से आपका कोई जगड़ा हो गया है या अपने friend circle में आपको कोई जगड़ा हो गया और आपको पता है कि गलती है आपकी भी है और उनकी भी है तो आपको अपनी ego को त्याक कर, माफी माणगनी है और अपने रिष्टों को आगे चलाना है यही केतू हमें यहां पर शिक्षा देते हैं केतू का बारव पारभाव हमारी investments का है, foreign travels का है, spirituality का है, एक unknown world जिसे हम नहीं जानते हैं, हमारे पित्रों का भी माना जाता है, हमारी sleep patterns भी है, हमारे bed pleasures भी पारभाव से देखे जाते हैं, तो यहाँ पर जब केतु आ जाते हैं, तो कहीं न कहीं आपको अध्यात्म की तरफ आपका रुख करने के लिए आते हैं, लेकिन क्योंकि केतु का nature ही है, कि वो आपको उस भाव से detach करता है, यानि आप बहुत ही अध्यात्मिक नहीं होंगे अपने पूर्फ चन्मों में, बहुत ही आपने charity की होगी, donations की होगी, इसलिए इस बार वो अलड़ी आप कर चुके हैं, इसलिए आप उ शादी के बाद हो सकता है कि आपका बहुत जादा ध्यान अपने relations में ना रहे, आपको detachment feel हो, और कहीं न कहीं आपको spirituality की तरफ जाने का मन तो करता है, लेकिन आप उससे कटने लगते हैं, क्योंकि आप ये भी जरूर याद रखी, केतु के बिल्कुल opposite राहू बैठे होते हैं, तो जहां भी राहू बैठे हैं, वहां पर आपको focus करना है, यही आपका purpose भी होता है life में, कि जहां राहू है, वहां आपको focus करना है, लेकिन क्योंकि केतु कि जो चीज़ें हम अलड़ होता ही है, कहीं न कहीं bet pleasures में कमी होती है, इन्वेस्मेंट्स होती है, लेकिन इन्वेस्मेंट्स में कहीं आपको dissatisfaction का feeling आता है, इसलिए अगेन आपको एक balance approach रखनी है, बार्वे भाव के प्रती भी, और यहां पर foreign travels भी बहुत होते हैं, और कई पर foreign settlement भी possible होती है, तो overall हम भाव को हमने विलकुल भी obsessively follow नहीं करना है, क्योंकि वो already वो चीज़े हम अपने अंदर inculcate कर चुके होते हैं, अपने पूरो जन्वों से, और हमें अपनी ego को त्यागना होता है, जहां पर भी केतु बैठते हैं, और जो भी जैसी भी चीज़े हमाई life में होती हैं, उसक एक्सेप्ट करना होता है, और ईश्वर के प्रती, surrender यानि समर्पन का भाव रखना होता है, उस भाव के कारकत्वों के प्रती, अगर हम ये समझ जाते हैं, तो केतु की energy को अच्छे से ही समाल कर सकते हैं, राहु केतु के बारे में जितनी बात की जाए उतना कम है, लेकिन ये बार पकी है, कि दोनों ही राहु केतु एक बहुत ही powerful, secretive energy है, और इस energy को हमें अच्छे से इस्तमाल करना है, ना तो हमें इन से डरना है, और ना ही इनको बुरा कहना है, ये energy है, इसको हमें अपने behavior से, अपने attitude से, अपने कर्मों से, एक सही तरीके से इनको direct करना है यदि आप इनके, जहां पर भी वो placed है, इनके बारे में यदि आप समझ जाते हैं, तो बजाए इसके कि आप किसी भी चीज के लिए इने blame करें, बलकि आपको ये समझ में आता है कि आपको ये placements क्यों मिली हैं, और जब आप ये अच्छे से समझ जाते हैं, तो energies को positively use करना possible हो जाता है, तो मुझे होई था, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा, इसको शेर कीजिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए में चैनल को, और मैं मिलती हूँ आप से अगली बार किसी नए टॉपिक के साथ, सर्वस्ति धिरस्तू, ओम नमस्यवाए, धन्यवादू झाल